आज मैं आपके साथ fish curry की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि बहुत ही मज़ेदार बनती है। तो चलिए fish curry बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने डेढ़ के जी रोहू फ़िश लिया है, जिसे अच्छे से क्लीन कर लिया है। आप कोई भी फ़िश ले सकते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक, थोड़ी हल्दी और एक नींबू का जूस ऐड करेंगे। नींबू का जूस डालने से फ़िश की स्मेल निकल जाती है और टेस्ट भी अच्छा हो जाता है। और फिर इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे और उसके बाद थर्टी मिनट्स के लिए इसे मैरिनेट के लिए रख देंगे। फ़िश को मैरिनेट किए हुए थर्टी मिनट्स हो चुके हैं, तो अब सारे फ़िश को फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने फोर टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है। मेरा ऑयल गर्म हो चुका है, तो अब मैरिनेट किए हुए फ़िश को हाई फ्लेम पर क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। अगर आपको ज़्यादा क्रिस्पी पसंद नहीं है तो आप कम फ्राई करें। दोनों साइड से तीन से चार मिनट तक फ़िश को फ्राई करेंगे। एक साइड से फ़िश फ्राई हो चुकी है, इसी तरह दूसरे साइड से भी फ़िश को फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पे मेरे सारे फ़िश फ्राई हो चुके हैं। तो अब इसकी सारे इंग्रेडिएंट्स को देख लेते हैं। यहाँ पर पाँच मीडियम साइज़ के टमाटर जिसे बारीक चॉप कर लिया है, साथ ही दो मीडियम साइज़ के प्याज जिसे ग्राइंड कर लिया है, एक कप धनिया की पत्ती बारीक कटी हुई, थ्री टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और वन टीस्पून मेथी। यहाँ पर मैंने कुछ मसाले लिए हैं जिसमें थ्री टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर, टू टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर, वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च एंड नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। यहाँ पर ऑयल गर्म हो चुका है, तो सबसे पहले इसमें मेथी डालेंगे और जब मेथी चटकने लगे तब हम इसमें प्याज के पेस्ट को ऐड करेंगे। प्याज के पेस्ट को ऐड करने के बाद इसे अच्छी तरह से भूनेंगे ताकि प्याज का कच्चापन ना रहे। देखिए, प्याज का कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और इसके बाद सारे मसालों को भी ऐड कर देंगे।
सारे मसालों को डालने के बाद अब हम इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे और फिर इसे अच्छी तरीके से भूनेंगे। इसे तब तक भूनेंगे जब तक कि मसाले और ऑयल अलग-अलग ना दिखने लगे। मसाले जितनी अच्छे से भूनेंगे, Fish Curry उतनी ही टेस्टी बनेगी। तो इसलिए मसालों को अच्छी तरह से भूनना है। ये देखिए मसाले अच्छी तरह से भुन चुके हैं। अब इसमें टमाटर को ऐड करेंगे। टमाटर ऐड करने के बाद लिड से पाँच मिनट तक के लिए ढक देंगे ताकि टमाटर अच्छी तरह से गल जाए और फ्लेम को लो रखेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं तो चेक कर लेते हैं। यहाँ पर टमाटर जो है अच्छी तरीके से गल चुके हैं। तो अब ग्रेवी बनाने के लिए इसमें हम पानी को ऐड करेंगे। यहाँ पर पानी मैंने दो गिलास के करीब डाला है। ग्रेवी की जितनी कंसिस्टेंसी रखनी है उसी हिसाब से हम पानी को ऐड करेंगे। इसके बाद लिड से ढककर एक उबाल आने तक कुक करेंगे। उबाल आने के बाद फ्राई किए हुए फ़िश को एक एक करके डालेंगे। फिर इसे हल्के हाथों से चलाएँगे क्योंकि फ़िश बहुत ही सॉफ्ट होती है। इसके बाद इसे ढककर लो फ्लेम पर आठ से दस मिनट तक कुक करेंगे। दस मिनट यहाँ पर हो चुके हैं और Fish Curry बनकर तैयार है। अब इसमें थोड़ा सा हरा धनिया की पत्ती को ऐड करेंगे, जिससे कि फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। गैस के फ्लेम को ऑफ़ करेंगे और पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। बहुत ही शानदार Fish Curry बनकर तैयार हुई है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।